इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Mobikwik Shopping Loan को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो। पहले क्या होता था, जब आप मोबिक्विक से लोन लेते थे तो उस अमाउंट को आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते थे, लेकिन अभी न्यू अपडेट में आप उस लोन को सिर्फ शॉपिंग में ही यूज़ कर सकते हो। तो मेरे पास इसका एक सॉल्यूशन है जिसका यूज़ करके आप उस लोन को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। मुझे यहाँ पे थर्टी थाउजेंड का लोन मिला था, उसमें से मैंने इलेवन थाउजेंड बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए हैं। तो यहाँ पे मैं फर्स्ट आपको विड्रॉल हिस्ट्री चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट वन थाउजेंड विड्रॉ किया था, उस पर मुझे थर्टी सेवन प्रोसेसिंग फ़ी लग गई थी। सेकेंड विड्रॉल मैंने टेन थाउजेंड का किया था, उस पर मुझे three double six processing fee pay करनी पड़ी। अगर आपको लोन अमाउंट को बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो आपके पास मोबिक्विक अमेरिकन एक्सप्रेस का कार्ड होना चाहिए। अगर आपके अकाउंट में एक कार्ड शो कर रहा है तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो फर्स्ट मैं आपको यहाँ पे मेरी जो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने वन थाउजेंड एंड टेन थाउजेंड को विड्रॉल किया है मेरे बैंक अकाउंट में। तो इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। मेरी एक होस्टिंग वेबसाइट है और उस वेबसाइट में मैंने पेयू मनी का पेमेंट सिस्टम ऐड किया है और जो पेयू मनी है वो इस मोबिक्विक के अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड को एक्सेप्ट करता है। तो मैंने क्या किया, मेरे पास जो मोबिक्विक का अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड है उसकी डिटेल्स मैंने मेरी वेबसाइट में जो पेयू मनी का पेमेंट सिस्टम है उसमें ऐड कर दी और वहाँ से मैंने पेमेंट कर दिया। जैसे ही मैंने पेमेंट किया, मेरे मोबिक्विक अकाउंट से बैलेंस कट हो गया और मेरे पेयू मनी के अकाउंट में बैलेंस ऐड हो गया और वो जो अमाउंट है वो मेरे पेयू मनी अकाउंट से मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गई। तो इसका मैं आपको एक प्रूफ दिखाता हूँ। ये मेरा पेयू मनी का अकाउंट है और सिक्सटीन तारीख को मैंने वन थाउजेंड का ट्रांजैक्शन किया था पेयू मनी पे, मेरा मोबिक्विक का जो अमेरिकन एक्सप्रेस का कार्ड है उसका यूज़ करके, और एटीन तारीख को मुझे अमाउंट मेरे बैंक अकाउंट में मिल गई है। तो यहाँ पे मुझे ट्वेंटी रुपीज़ का चार्ज पे करना पड़ा, प्लस जीएसटी भी यहाँ पे पे करनी पड़ी। सेकेंड ट्रांजैक्शन मेरा टेन थाउजेंड का है जो मैंने सेवनटीन तारीख को किया था और ये अभी प्रोसेसिंग में है। मुझे ये अमाउंट मेरे बैंक अकाउंट में एक या दो दिन में मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो पेयू का चार्ज लगा है वो है टू हंड्रेड रुपीज़ प्लस यहाँ पे थर्टी सिक्स जी एस टी भी पे करनी पड़ी। तो अगर आपको लोन अमाउंट को बैंक में ट्रांसफ़र करना है तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। नेक्स्ट आपको मुझे कांटेक्ट करना है और बताना है कि कितना अमाउंट आपको बैंक में ट्रांसफ़र करना है। फिर मैं आपको एक इनवॉइस बना के दूंगा, उस इनवॉइस के लिंक को आपको ओपन करना है। नेक्स्ट आपको पे नाउ पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे आपको आपका जो मोबिक्विक का अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड है उसकी डिटेल्स आपको यहाँ पे ऐड करके पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद जो अमाउंट है वो मेरे पेयू मनी के अकाउंट में ऐड हो जाएगी। फिर वहाँ से वो मुझे बैंक अकाउंट में मिल जाएगी। फिर मैं आपको यूपीआई से वो पे कर दूंगा, लेकिन आपको उसका चार्ज पे करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप Mobikwik Shopping Loan को बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अगर किसी को ट्रांसफ़र करना है तो वो मुझे व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं।